आज भारती जुनता पार्टी के ओर से नरेंद्र मोदी नैशनल डेमोकरेटिक अलायंस यानि की NDA संसदी दल के लिए चुने गए हैं नैदिली सित्य संसद भवन में भाजपा से नम निर्वाचिस सांसद राजास सिंग ने उनके नाम का प्रस्ताव रखा था जिसका BJP के सभी घटक दलों के नेताओं ने समर्थन क्या समर्थन करने वाले प्रमोक NDA नेताओं में शामिल बिहार के मुख्य मंत्री और जनतादल यूनाटेट के अद्देक्षन नितिश कुमार ने NDA और BJP के नेता की रूप में नरेंद्र मोदी के नाम पर मुह लगाते हो कहा कि जेडियो नरेंद्र मोदी को भारत के PM पत के लिए समर्थन देता है या बहुत खुशी के बाद है कि 10 साल से वा PM है और फिर PM बनने जा रहे हैं या पूरे तोर पर सब दिन उनके साथ रहेंगे जो इधर उधर जीत गए हैं वे सब अगली बार हारेंगे आगे नितिश कुमार ने कहा कि नरेंद्र मोदी आज ही PM पत की शपत ले लेते तो भी ठीक था वा तो सब दिन उनके साथ ही हैं जिसे सुलकर संसत भवन में नरेंद्र मोदी खिलखिला उठें हमारी पार्टी जन्ता दल युनाइटेड भारत की जन्ता पार्टी संसद्य दल के निता आदर निये स्री नरेंद्र मोदी जी को भारत के प्रधान मंत्री पत के लिए समर्थन देती है और ये बहुती खुसी की बात है दस साल से ये प्रधान मंत्री हैं और फिर प्रधान मंत्री होने जा रहे हैं और इन्होंने पूरे देश की सेवा किये अब पूरा भरोसा है कि जो कुछ भी बचा है अगली बार ये सब पूरा कर देंगे जो भी हर राज्य का है और हम लोग पूरे तौर पर सब दिन इनके साथ रहेंगे और पूरे तौर पर जो कुछ भी है आज जिस तरह से भी ये करेंगे बहुत अच्छा है और आप जान लिजिए कि कुछ लोग हम लोगो तो अब लगता है कि अगली बार जो आप आईएगा न तो इस बार हम देखे है कि कुछ इधर उधर कुछ जीत गया है अगली बार सब हारेगा हमको पूरा भरोसा है ये सब बिना मतलब का बात बोलबोल करके बिना मतलब का बात बोलबोल करके क्या किया है और ये सब कोई काम किया है उन लोगों ने आज तक कोई काम नहीं किया है देश की कोई सेवा नहीं किया लेकिन आपने इतनी सेवा किया है और उसके बाद इस तरह से हुआ है तब इस इस मौका के बाद आगे अब उन लोगों के लिए कोई गुंजाइस नहीं रहेगा वो सब खत्म होगा अब यहार अदेश बहुत आगे बढ़ेगा अब यहार वहार का भी तो सब काम होई जाएगा जो कुछ भी बचा हुआ है उसको ही करतेंगे सबसे पुराना इलाका है पर इसलिए हम लोग तो पूरे तोर पर हर तरह से जो आप चाहिएगा उस काम के लिए हम लोग लगे रहेंगे और बहुत अच्छा होगा आप जितने लोग साथ हुए हैं अब बहुत अच्छा है और सब लोग बहुत अच्छे ढंग से अपनी बात कर रहे हैं तो सब लोग ठ और मेरा आग्रह यही है कि जल्दी से जल्दी आपका काम सुरू हो जाया सपतगरन हो जाया अब आप एतवार को करने वाले हैं तो हम तो चाहते थे कि आजो हो जाता तो अच्छा था लेकिन आपके जब इच्छा है तो जब भी हो जितना तेजी से काम हो जाया तो बहुत अब इस बार हम लोगों का इससे बड़ी खुसी होगी और पूरे देश में इसका बहुत जादे फाइदा है इधर उधर कोई करना चाहता उसको कोई लाव नहीं है तिसलिए मैं आपका अविनंदन करता हूं और आपके नित्रत में सब लोग काम करेंगे सब लोग चलेंगे इनी सब्डों के साथ और आप सब लोग इतना खुसी हैं सब पार्टी के लोग मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं और यही कहूंगा कि हम सब लोग इनके साथ रहेंगे और एक साथ हो करके जो कुछ भी करेंगे इनकी बात को मानते हुए हम लोग आगे चलेंगे इनी सब् बहुत बहुत भन्यवाद बहुत बहुत भन्यवाद